हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका एक और ज़बरदस्त वीडियो में। और इस वीडियो में देखिए हम आपको पांच ऐसे penny share बताने वाले हैं जिसमें प्रमोटर होल्डिंग बहुत अच्छी है और कोई दो तीन शेयर तो इसमें ऐसे हैं जिसमें 75% तक भी प्रमोटर होल्डिंग है। साथ ही साथ ये अच्छे रिटर्न दे रही हैं, अच्छे R O E, R O C हैं, अच्छे प्रॉफिट सारी कंपनियां कर रही हैं। सिर्फ penny share हैं यही है, लेकिन फंडामेंटली बहुत स्ट्रॉन्ग है सारी कंपनियां। तो चलिए शुरू कर लेते हैं, लेकिन उससे पहले देखिए यार अट्ठाईस सौ सैंतालीस सब्सक्राइबर हो गए हैं, तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लो यार। वीडियो तो आप लोग देख रहे हैं लेकिन सब्सक्राइब नहीं कर रहे हैं, जल्दी से इसे तीन हज़ार करा दीजिए। यहाँ आपको हमेशा बहुत अच्छे अच्छे वीडियो देखने को मिलेंगे और सारी कंपनियाँ ऐसी हैं, बहुत ही बढ़िया कंपनियाँ होने वाली हैं। चलिए शुरू कर लेते हैं। देखिए देखिए पहला जो हमारा शेयर है उसका नाम है Indian railway finance corporation limited Irfc, और अभी इस समय मार्केट ओपन है और सात परसेंट से ज़्यादा की तेज़ी दिखा रहा है। इस शेयर को मैंने पिछली वीडियो में बताया था जब ये सत्ताईस रुपये पर था और किसी ने सत्ताईस पर नहीं लिया है, आज उनतीस रुपये नब्बे पैसे हो गया है। अभी बहुत अच्छे टारगेट इसके निकल के आ रहे थे, सैंतीस से उनतालीस रुपये के टारगेट, और ये टारगेट होने वाले हैं हमारे फरवरी से पहले पहले, जो हमारा बजट आएगा उससे पहले ये सैंतीस से उनतालीस रुपये के आसपास जाएगा। जो हमारे एनालिटिक्स होते हैं उन्होंने ये टारगेट दिए हैं शेयर के, जो देश में बड़े-बड़े एनालिटिक्स हैं उनके द्वारा ये टारगेट दिए गए हैं सैंतीस से उनतालीस रुपये तक टिल जो हमारा ये आने वाला है बजट उससे पहले पहले, ठीक है। और मोनोपोली हंड्रेड परसेंट मोनोपोली है ये शेयर, फाइनेंस प्रोवाइड कराता है ये हमारे रेलवे सेक्टर को, और रेलवे सेक्टर कितना बड़ा होने वाला है ये आपको पता ही है। सिर्फ उनतालीस हज़ार करोड़ की कंपनी है, उनतीस का करंट प्राइस है, बहुत अच्छे रेट पर अभी भी मिल रहा है। पी देखिए बहुत सस्ते पर, छः के पी पर, बुक वैल्यू से भी नीचे अपने ट्रेड कर रहा है। और अगर डिविडेंड के लिए भी सिर्फ रखना चाहते हो आप तो डिविडेंड भी बहुत अच्छा देता है, लगभग साढ़े चार परसेंट से ऊपर का। पंद्रह परसेंट की इसकी आर ओ ई और आर ओ सी है पाँच दशमलव ग्यारह परसेंट की। कुछ लोग इसमें कह रहे थे कि इसके द्वारा ओ एफ एस लाया जाएगा क्योंकि इसमें छियासी परसेंट प्रमोटर होल्डिंग है। तो देखिए ये ओ एफ एस जो आएगा इस पर अगले साल मतलब दो हज़ार तेईस में इसमें निर्णय लिया जाएगा, तो बाईस में या तेईस में तो आने की संभावना है नहीं, और चौबीस में कहा गया है कि चौबीस में इसका ओ एफ एस आ सकता है। तो कम से कम दो हज़ार चौबीस तक तो इसमें ओ एफ एस की कोई संभावना नहीं है, उससे पहले हो नहीं सकता, उसके बाद अगर आए तो आएगा, लेकिन तब तक बहुत अच्छे रिटर्न हमें ये शेयर दे चुका होगा। दो हज़ार तेईस में ये शेयर कम से कम दो से तीन गुना का रिटर्न देगा, देखिएगा दो से तीन गुना इसका रेट होने वाला है, बहुत शानदार रिटर्न मिलने वाले हैं इससे। हर शेयर के बारे में बहुत ज़्यादा बात तो करेंगे नहीं, लेकिन फिर भी प्रमोटर होल्डिंग इसमें दिखा देता हूँ। देखिए छियासी पॉइंट थ्री सिक्स परसेंट है और इसी वजह से ओ एफ एस लाया जाएगा दो हज़ार चौबीस में, क्योंकि रूल के मुताबिक पचहत्तर परसेंट से ज़्यादा प्रमोटर होल्डिंग नहीं होनी चाहिए किसी भी कंपनी में। और देखिए एफ आई आई है एक परसेंट, डी I I भी है साढ़े तीन परसेंट के आसपास और नौ परसेंट है पब्लिक। तो बहुत अच्छा हमें शेयर होल्डिंग पैटर्न भी देखने को मिलता है। और दो हज़ार चौबीस से पहले ओ एफ एस की कोई संभावना नहीं है, तो कोई भी शेयर प्राइस में एडजस्टमेंट या गिरावट नहीं होने वाली है। जब तक कि मार्केट में ही कोई बहुत तगड़ी नेगेटिविटी ना आए तब तक इस शेयर में कोई भी गिरावट नहीं होगी।
दूसरा हमारा शेयर है Misthann food लिमिटेड, और जब मार्केट गिर रहा था तब भी सिर्फ ये एक परसेंट गिरा है। जब सारे शेयर पाँच परसेंट दस परसेंट की गिरावट में थे तो ये शेयर सिर्फ एक परसेंट की गिरावट में था, और आज फिर से ये लगभग सवा एक परसेंट से ऊपर की अपसाइड ये दिखा रहा है। और ये शेयर प्रीमियम बासमती राइस में, ब्रांडेड प्रीमियम बासमती राइस होते हैं, उसमें कामकाज करते हुए हमें दिखाई देता है। सारा का सारा जो इसका कामकाज है वो इंडिया में ही होते हुए हमें दिखता है, लेकिन अब जो है ये एक्सटेंशन कर रहे हैं और बाहर अपना जो ग्लोबली मार्केट है उसमें पैर जमाने की कोशिश ये कर रहे हैं। और साथ ही साथ इसके जो प्रमोटर्स हैं पर डे इसमें अपनी होल्डिंग बढ़ाते जा रहे हैं, पर डे शेयर खरीद रहे हैं। आठ सौ सत्तानवे की छोटी सी कंपनी है, आठ रुपये सत्तानवे पैसे का प्राइस है और बीस का पी है, सस्ते पर यह भी मिल रहा है। बुक वैल्यू सवा की सवा रुपये और छत्तीस देखिए आर ओ ई और आर ओ सी देखिए छत्तीस का और अड़तीस परसेंट का, बहुत शानदार है। और इतनी छोटी कंपनी होने के बावजूद एक छोटा सा डिविडेंड भी कंपनी देती है। इन फ्यूचर ये डिविडेंड बढ़ने की संभावना भी है, जब कंपनी के प्रॉफिट बढ़ेंगे और मार्केट बढ़ेगा तो ये डिविडेंड भी हमें बढ़ता हुआ दिखाई देगा। इस कंपनी के कॉन्ज अगर प्रोज देखें तो कॉन्ज में इसका कुछ भी नहीं मिलता है, सिर्फ बुक वैल्यू से आठ गुना ट्रेड कर रहा है क्योंकि प्रॉफिट अच्छे कर रही है कंपनी। और देखिए इसने अपना जो डेप्ट है उसको रिड्यूस किया है और एक अच्छा गुड क्वार्टर देने की संभावना है। और पिछले पाँच साल का सी ए जी आर इसका देखिए आप अस्सी परसेंट से ज़्यादा का, और हेल्दी डिविडेंड पे आउट इस शेयर ने बना रखा है अट्ठावन परसेंट का। बात करें इसकी अगर सेल्स की तो सत्ताईस करोड़ की जो सेल्स हुआ करती थी एक सौ साठ करोड़ की हो गई है, ये क्वार्टरली सेल्स है। और अगर इसे को हम ईयरली देखें तो जो एक सौ सोलह करोड़ में हुआ करती थी, देखिए साल दो हज़ार सोलह में एक सौ सोलह करोड़ थी, वो हो गई है अब छः सौ उन्नीस करोड़। शानदार इसने अपनी ग्रोथ दिखाई है हर चीज़ में। प्रॉफिट ग्रोथ भी अगर देखें तो एक करोड़ के हुआ करते थे, फिर तैंतालीस करोड़ के हो गए हैं अभी, बहुत शानदार। और ये देखिए आप क्या बात कहें इसकी, क्या करें, देखिए सैंतालीस परसेंट से सेल्स ग्रोथ, प्रॉफिट ग्रोथ तीन सौ दस परसेंट से, तो बहुत ही शानदार बढ़ रही है। और इक्विटी रिटर्न देखिए आप सैंतीस परसेंट से रिटर्न दे रही है। और हाँ यहाँ देखिए आप रिजर्व और कर्जे अगर देखें तो इकतालीस करोड़ के रिजर्व और बत्तीस करोड़ का सिर्फ एक कर्जा है। आठ सौ करोड़ की कंपनी पर बत्तीस करोड़ कर्जा बहुत बड़ी बात नहीं है। प्रमोटर होल्डिंग अगर देखें तो लगभग फिफ्टी परसेंट प्रमोटर और लगभग फिफ्टी परसेंट ही पब्लिक के पास है। लेकिन इस, इसमें जो है अभी आप देखेंगे जब अगला क्वार्टर रिजल्ट आएगा तो प्रमोटर होल्डिंग आपको बढ़ते हुए दिखाई देगी। हमारा तीसरा जो स्टॉक है Vikas lifecare, क्या शानदार रैली दिखा रहा है आज, देखिए दस परसेंट की तेजी, चार रुपये सैंतीस पैसे का करंट प्राइस, बहुत ही शानदार। और ये कंपनी, इसके तो मैं क्या ही कहूँ, देखिए इन फ्यूचर ये बहुत ही बड़ा मल्टीबैगर बन के आपको दिखाई देगा। कहाँ कहाँ ये काम नहीं करता है क्या बताएं इसका। देखिए एफ एम सी जी में काम करता है और फूड प्रोसेसिंग में काम करता है, प्लास्टिक प्रोडक्ट में काम करता है, इथेनॉल में काम करता है, पॉलीमर में काम करता है, केमिकल में काम करता है। तो इसके जो काम की लिस्ट है बहुत ही बड़ी है इसकी, तो बहुत तगड़े रिटर्न इन फ्यूचर ये देने वाला है। पिछले एक डेढ़ साल से हालांकि शेयर इतने पे ही ट्रेड कर रहा है, चार से पाँच के बीच में, लेकिन जब भी ये भागेगा तो ये हाथ भी नहीं आएगा आपके, इतना मैं कह दे रहा हूँ। इस समय बहुत रीजनल प्राइस पे मिल रहा है, चार रुपये सैंतीस पैसे पे भी कोई खरीदता है तो बहुत अच्छे प्राइस हैं ये। मार्केट कैप है छः सौ अट्ठाईस करोड़ का इक्कीस का पी, बुक वैल्यू दो रुपये तीस पैसे की है, आर ओ इक्कीस का और आर ओ सी पच्चीस परसेंट का है। और यहाँ अगर आप देखें तो देखिए आप सेल्स ग्रोथ देखिए 219 परसेंट से बढ़ रही है। कंपाउंड प्रॉफिट ग्रोथ देखिए पाँच सालों का भी अगर लगाएंगे तो 232 परसेंट से है, तीन सालों में तीन सौ चौंसठ परसेंट से और इस साल 212 परसेंट से। सी ए जी आर देखें तो अभी जो है शेयर प्राइस मैं पहले भी आपको बता रहा था कि इस साल बढ़ा नहीं है, एक से डेढ़ साल में पिछले ये यहीं पर ट्रेड कर रहा है, तो सिर्फ 10 परसेंट और 16 परसेंट का सी ए जी आर दिया है अभी, और 21 परसेंट का इक्विटी पर रिटर्न ये दे रहा है। कंपनी ने देखिए अपने रिजर्व बढ़ाए हैं। यहाँ आप देखेंगे तो जहाँ कभी माइनस में तेरह करोड़ के हुआ करते थे वहाँ हो गए हैं एक सौ बहत्तर करोड़ के प्लस में। और कर्जा देखिए जहाँ इकतालीस करोड़ का हुआ करता था वहाँ से रह गया है सिर्फ तेरह करोड़। तो कंपनी बहुत अच्छा करते हुए इन फ्यूचर हमें ये दिख सकती है, बहुत शानदार रिटर्न हमें देते हुए दिखाई देगी। आज का हमारा चौथा स्टॉक है रेलवे विकास निगम लिमिटेड, जिसे हम Rvnl के नाम से भी जानते हैं, और तिरसठ रुपये नब्बे पैसे का शेयर प्राइस एक रुपये एक पॉइंट उन्नीस की इसमें आज बढ़त हमें देखने को मिली है। और ये शेयर कभी मैंने आपको बताया था तीस रुपये पर भी, और मेरी खुद की बाइंग है सोलह रुपये पर, क्योंकि उस समय मेरे पास यूट्यूब चैनल नहीं हुआ करता था। अभी बनाया है, जब ये तीस पे था तब मैंने आपको इसको बताया था कि ख़रीद लीजिए इसको, और उसके बाद से अभी तक दुगना हो चुका है। बहुत शानदार रिटर्न ये शेयर दे रहा है। और इसकी अगर ऑर्डर बुक हम देखें तो इसके पास रेलवे के पिछहत्तर हज़ार करोड़ के ऑर्डर पड़े हुए हैं, और एक ऑर्डर इसने अभी और जीता है। परसों मैंने इसमें वीडियो बनाई थी जो तेलंगाना में इसने वर्कशॉप का एक ऑर्डर जीता था। साथ ही साथ एक ये कोच फैक्ट्री भी अब डेवलप करने जा रहे हैं अपनी। तो रेलवे के ये दो शेयर, जो पहले एक Irfc बताया मैंने और एक ये Rvnl, ये तो बहुत ही तगड़े रिटर्न हमें देने वाले हैं। इस बार बजट में आप देखिएगा, जैसे ही बजट आएगा ये हमें अस्सी के आसपास तक के टारगेट छूटता हुआ दिखाई देगा फरवरी तक। बहुत शानदार रिटर्न ये देगा। हालांकि पहले भी ये अस्सी के आसपास तक गया था, लेकिन अभी इसमें करेक्शन हुआ है क्योंकि बहुत तगड़े रिटर्न एकदम से मिल गए थे तो लोगों ने प्रॉफिट बुकिंग की। और देखिए तेरह हज़ार तीन सौ करोड़ की ये छोटी सी कंपनी है, तिरसठ रुपये नब्बे पैसे का शेयर प्राइस, और देखिए चौरासी तक इसका हाई गया था तो बहुत अच्छा गया था, और उनतीस इसका लो है इस साल का। पी देखेंगे नौ रुपये छियासी पैसे, बुक वैल्यू तैंतीस की है, और डिविडेंड भी कंपनी देती है। सरकारी कंपनी होती है तो डिविडेंड अच्छा देती ही है। फेस वैल्यू है हमारी दस की, तो हो सकता है इन फ्यूचर हमें कभी ना कभी स्प्लिट देखने को मिल जाए। उन्नीस का आर ओ ई और सोलह दशमलव आठ का आर ओ सी है। इसकी अगर हम कॉन्ज और प्रोज की बात करें तो देखिए अर्निंग है इसमें एक हज़ार तीन करोड़ की जो अदर इनकम है उसमें, और अगर हम इसकी प्रोज की बात करें तो देखिए प्रॉफिट ग्रोथ चौबीस परसेंट से बनाई हुई है, हेल्दी डिविडेंड पे आउट बत्तीस परसेंट का है, और जो अपना वर्किंग कैपिटल है रिक्वायरमेंट है उसको बयानवे से ये बीस पर ले आए हैं। और देखिए कंपनी को कितना कॉन्फिडेंस है कि जो इन्हें पिछहत्तर हज़ार करोड़ के ऑर्डर मिले हुए हैं उस ऑर्डर को कंपनी ने कहा है कि पाँच साल में हम पूरा कर लेंगे, और नहीं करा तो कुछ इन्होंने पैसे रिफंड करने को सरकार को बोला है, लगभग लगभग चौदह पंद्रह करोड़, सॉरी दो सौ तीन सौ करोड़ के आसपास के वो है रकम कि हम इतना आपको वापस कर देंगे अगर हम इतना पाँच सालों में ये सारे प्रोजेक्ट नहीं कर पाए तो। और देखिए अठहत्तर परसेंट की इसमें प्रमोटर होल्डिंग है, कभी सतासी परसेंट हुआ करती थी और एफ एस लाया गया अठहत्तर पर कर दी गई अपनी शेयर जो प्रमोटर होल्डिंग है। और एफ I आई देखिए one point seven six percent से है, डी I आई भी लगभग साढ़े सात परसेंट, पब्लिक के पास सिर्फ बारह परसेंट है। बहुत ही अच्छी कंपनी ये दोनों होने वाली हैं रेलवे सेक्टर में, Irfc और Rvnl. अब देखिए बात कर लेते हैं अपनी पांचवी और लास्ट कंपनी की। कंपनी का नाम है Vikas ecotech. तीन रुपये सत्ताईस पैसे का करंट प्राइस, सात रुपये सॉरी सात पॉइंट इक्कीस का इसका आज अप साइड देखने को हमें मिल रही है। ये कंपनी भी हमारी देखिए केमिकल में काम करती है, पॉलीमर में काम करती है, तो बहुत अच्छे कामकाज ये भी हमें करते हुए दिखाई देती है। और बात करें इसके मार्केट कैप की तो सिर्फ और सिर्फ 310 करोड़ का है, करंट प्राइस है तीन रुपये सत्ताईस पैसे का, बहुत अच्छे पर मिल रहा है, अपने हाई से आधे पर और लो के आसपास मिल रहा है। बुक वैल्यू दो रुपये छियालीस पैसे, पी बत्तीस का है, बहुत ज़्यादा महंगा नहीं है। R O E R O C अभी नहीं दिया है कंपनी ने क्योंकि लिस्ट बहुत ज़्यादा पुरानी नहीं हुई है ये। बात करें देखिए कंपनी के सेल्स और प्रॉफिट की, तो सेल्स अट्ठानवे करोड़ की तीन सौ इक्यासी करोड़ के हो गई है अब, जो अट्ठानवे करोड़ की हुआ करती थी। और अगर नेट प्रॉफिट देखें तो देखिए आप जहां माइनस में चौदह करोड़ के थे वहां दस करोड़ के हो गए हैं अब बढ़कर, और बहुत शानदार दिखा रही है। अब जो है इसकी ग्रोथ बहुत अच्छी होने लगी है। देखिए 143% से तो इसकी सेल्स ग्रोथ बढ़ी है, एक सौ अड़सठ परसेंट से इसकी प्रॉफिट ग्रोथ और 27% से सी ए जी आर कंपनी ने दिया है। कंपनी ऑलमोस्ट डेप्ट फ्री हो चुकी है और रिजर्व हो चुके हैं कंपनी के पास एक सौ उनतालीस करोड़ के, और पैंसठ करोड़ का लगभग बोरोइंग रह गई है, तो बहुत ज़्यादा कर्जा अब नहीं रहा है क्योंकि अब रिजर्व भी बहुत अच्छे हैं। इसमें एक नेगेटिव पॉइंट भी हमें देखने को मिलता है और वो ये है कि इसमें शेयर होल्डिंग पैटर्न में देखिए सिर्फ प्रमोटर्स के पास सिर्फ नौ परसेंट है, लेकिन एफ I I इसमें थोड़े से इसने एंट्री ली है। यहाँ से देखिए 2021 से इन्होंने बढ़ाना शुरू की है, एक परसेंट की हो गई है और पब्लिक के पास है ज़्यादातर, लेकिन 89% पब्लिक के पास सबसे ज़्यादा इसमें शेयर होल्डिंग पैटर्न है। तो ये थोड़ी सी इसमें दिक्कत वाली बात दिखती है। तो दोस्तों ये हमारे आज के पांच penny share थे जो इन फ्यूचर अच्छे रिटर्न, बहुत अच्छे रिटर्न दे सकते हैं। लेकिन फिर भी कहना चाहूँगा अगर आप इन्वेस्ट करना चाहते हैं तो अपने एनालिसिस या अपने फाइनेंशियल एडवाइज़र से सलाह ज़रूर ले लें, क्योंकि हम कोई रिकमेंडेशन नहीं करते हैं बाई सेल की, सिर्फ एजुकेशन पर्पज़ के लिए ये वीडियो था। अगर वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में, तब तक।